एंड उसको रिजोल्व करने की सिस्टम, ये तीनों की सीक्वेंस बन जाए तो मैं मानता हूं कि हमारी सारी डिमांड है या तो हमारी अपेक्षा है वो पूरी हो जाए। लेकिन उसके लिए क्या करना चाहिए हमारी गवर्नमेंट, और मैं हर बार कहता हूं कि आवश्यक है कि आपका इश्यू है, सजेशन है, उसके लिए डिबेट हो, डिस्कशन हो। मिनिस्ट्री के साथ मिलके हम हमेशा नहीं केवल सुझाव दे के छूटे, लेकिन उसका सॉल्यूशन भी दे। और जब ये सीक्वेंस बन जाएगी, दुनिया का अपना अपना मॉडल होता है भाई। मेरा मानना है, यहाँ एक अच्छी बात कही कि ब्रेन पावर, मैन पावर की इंडिया में कमी नहीं है। दुनिया का अपना मॉडल अपनी जगह पे होता है, हमारा मॉडल हमें डेवलप करना होगा। और सरकार और इंडस्ट्रीज दोनों साथ में मिलके कैसे करे, ये डिबेट डिस्कशन का इश्यू होना चाहिए। हर कंट्री, कंट्री की डिमांड, कंट्री की वर्किंग सिस्टम, हो सकता है कोई कंट्री कैपिटलिस्टिक कंट्री है तो अपना रिसोर्सेज को एक साइड डाइवर्ट कर सकती है, ये उसकी मेंटालिटी भी हो सकती है या तो उसकी क्षमता भी होती है। इंडिया में ऐसा नहीं हो सकता। हमारे यहाँ पॉवर्टी एलिवेशन का भी काम करना है, इंडस्ट्रियल ग्रोथ भी करना है, सोशल स्टेबिलिटी को भी देखना है। उसको देखते हुए हमारा मॉडल हमें तैयार करना होता है। और उसमें देश और दुनिया, यहाँ बहुत अच्छी प्रभदास जी ये बात कही कि इंडिया की रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखते हुए दुनिया अपने यहाँ इंडस्ट्रीज लगाती है। और इंडिया को myself is fertilizer minister also, मुझे पता है कि दुनिया में सबसे बड़ा फर्टिलाइजर का कंज्यूमर हम है, ग्राहक हम है। 50% इंपोर्ट केवल इंडिया करता है, और लेकिन भी इंडस्ट्रीज दुनिया में चलती थी। मैंने केवल उसमें ज्यादा नहीं किया है, 2-3 पॉइंट पर काम किया। आज ये सब लोग इंडिया में प्लांट लगाने के लिए या तो इंडियन कंपनी वहां जाके जॉइंट वेंचर करके मैन्युफैक्चरिंग की दिशा में आ गया। जिसके पास परचेसिंग पावर बिग होता है, बड़ा होता है, ज्यादा होता है, सिस्टम उसके काबू में आ जाती है। केवल माइंडसेट से काम करना होता है। फर्टिलाइजर की प्राइस दुनिया तय करती थी, मैंने कहा दुनिया तय नहीं करेगी, इंडिया तय करेगा, क्योंकि मैं सबसे बड़ा कंज्यूमर हूं। मैं कहूं वहां आपको प्लांट लगाना है तो ही मैं आपसे बाय करूंगा।
जब प्राइस बढ़ रही थी, मैंने कहा कि इतने प्राइस से ज्यादा मैं इंडिया नहीं प्रोक्योर करेंगे, सब कंपनी आके बैठने लगी। मैंने कहा ऐसा नहीं भाई आपको इंडिया में प्लांट लगाना होगा, या तो मेरी कंपनी इंडियन कंपनी आप जैसे एंटरप्रेन्योर जाके उसके साथ जॉइंट वेंचर करे। मैं किसी के पर इतना बड़ा कंज्यूमर हूं और आप लोग प्राइस तय करते रहेंगे और इंडिया को आपके प्राइस से प्रोक्योरमेंट करता करते रहना, ये नहीं करना है। दोस्तों मैं उसमें सफल हुआ। मेरी अपेक्षा है कि यहां बायो Chemicals की बात हुई। दोस्तों राइजिंग सेक्टर को हमें पहचानना होगा, क्योंकि आज आपने कहा कि आज हम कहें आज के दिन के डिमांड है कि भाई हर, हर प्रति वर्ष एक क्रैकर लगना चाहिए, तब जाके हम आने वाले 2040 तक की डिमांड को पूरा कर पाएंगे। आज की डिमांड, फ्यूचरिस्टिक डिमांड, उसका प्लानिंग होना चाहिए, उसके लिए मेरी कोई कमेंट नहीं है। लेकिन मेरी एक कमेंट है कि 20 साल के बाद क्या रिसर्च होगा, क्या इनोवेशन होगा, दुनिया कौन सी दिशा में जा रही है, ये दिशा में हमारा रिसर्च जा रहा है क्या? बायोकेमिकल्स, ग्रीन हाइड्रोजन, ये दिशा में it's a rising sector, क्या हमारा फोकस है उसके ऊपर? और मैं तो ये कहता हूं कि ये फोकस को ध्यान में रखते हुए, मैं ऐसा नहीं कहता हूं कि आप ही रिसर्च करो, मैं ऐसा कहता हूं कि आपका ये सुझाव क्यों ना आए कि हमें एक क्षेत्र में रिसर्च करना है, ये हमारा मॉडल है, सरकार ये मॉडल के साथ पार्टनरशिप करे या तो सरकार हमें सपोर्ट करे। ये राइजिंग सेक्टर को ध्यान में रखते हुए हमारा प्लान, फ्यूचरिस्टिक प्लान तैयार हम कर सकते हैं क्या? और ये फ्यूचरिस्टिक प्लान को आगे बढ़ाने के लिए क्या डिमांड है? एक वर्तमान स्थिति, दूसरा फ्यूचरिस्टिक प्लान कौन बनाएगा? सरकार में मैं इंडस्ट्रियलिस्ट नहीं हूं, यहां बैठे हुए लोग कोई इंडस्ट्रियलिस्ट नहीं है, आप लोग इंडस्ट्रियलिस्ट हैं। मैं मानता हूं कि और, अ, मोदी गवर्नमेंट का ये हमेशा माइंडसेट रहा है, जो लोग जानते हैं, जो लोग समझते हैं, जो लोग इस सेक्टर को लीड कर रहे हैं, वो सेक्टर क्या बोलता है, वो दिशा में हमारी पॉलिसी बनती है। आप लोग आके मुझे कहा कि हमें Chemicals में आप लोगों ने एपीआई के लिए पीएलआई स्कीम लाए, पीएलआई 2 फार्मा के लिए लाए, तो Chemicals के लिए भी एक पीएलआई स्कीम बननी चाहिए, वे तो पहले बननी चाहिए थी। ये इसे एडवाइजरी बोर्ड, एडवाइजरी टीम का यही काम है। वही मैं पीएलआई स्कीम एपीआई के लिए लेके आया, उसमें जो मैं पहले Chemicals में लेके आया होता तो मुझे उसमें से 50% एपीआई ये उस लिस्ट में लेना ही नहीं होता, क्योंकि उसका बेसिक मटेरियल Chemicals है। Chemicals ही वायबल हो गया होता तो एपीआई का इश्यू ही नहीं आता। तो कौन एडवाइस करेगा गवर्नमेंट को?
इसलिए मैं मानता हूं कि उसके लिए कंसल्टेशन के लिए एक मैकेनिज्म मिनिस्ट्री और इंडस्ट्रीज के बीच बीच में आरती जी ने एक अच्छी शुरुआत की थी, उसको अच्छी तरह से बना के रखना है। और रेगुलरली हम छह महीने में एक बार मीटिंग कर ले, तीन महीने में एक बार मीटिंग कर ले, मैं यहाँ से भाषण के चला जाऊं, आप यहाँ से पास सजेशन दे के चले जाएंगे, नहीं होगा। हमें आउटपुट की ओर आगे जाना है तो रेगुलर कंसल्टेशन का एक मैकेनिज्म बनना चाहिए। और ग्रुप वाइज Chemicals के लिए पांच लोग बैठे, Petrochemicals के लिए पांच लोग बैठे, न्यू ग्रीन इनिशिएटिव के लिए पांच लोग बैठे, बायोकेमिकल्स के लिए पांच लोग बैठे। पीसीपीआर क्या अब आज का मॉडल फेल हो गया है पीसीपीआर का? मैं सोच रहा हूं कि कौन सा मॉडल से मैं उसमें जाना चाहिए, उसके लिए मुझे कौन एडवाइस करेगा, ताकि मैं यहां से एक इकोसिस्टम क्रिएट नहीं कर पाऊंगा और मैं दुनिया को कहूंगा कि आइए इंडिया में इन्वेस्ट करिए। कोई भी इंडस्ट्रियलिस्ट आपको कोई कहे कि आप वहां जाओ और इन्वेस्ट करो, आप नहीं करेंगे। पहले आप वहां देखेंगे, क्योंकि आप इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट लेके जा रहा है, कोई इन्वेस्टमेंट लेके आ रहा है। लेकिन आपके लिए सुविधा ये है कि आज दुनिया इंडिया के साथ पार्टनरशिप करना चाहती है, इंडिया आना चाहती है, क्योंकि India is a rising country. दुनिया जानती है, दुनिया को पता है कि मिडिल क्लास बढ़ रहा है, परचेसिंग पावर बढ़ रहा है, ये ऑब्जर्व कर रही है। उसको इंडिया में काम करना है, इंडियन पार्टनर उसको चाहिए। इंडियन पार्टनर ढूंढने के लिए वो लोग निकले हुए हैं। ऐसे लोगों के साथ बातचीत के लिए एक फोरम हो, वो उसके साथ बातचीत करके उसका सजेशन को यहां ऐड करे और इस तरह से डिस्कशन के आधार पर हम डिसीजन करेंगे तो इंडिया को कोई नहीं रोक पाएंगे। केवल आवश्यकता इतनी ही होती है। इस समय में इंडस्ट्रीज फ्रेंडली, आप 2014 के पहले की आपकी इंडस्ट्रीज की स्थिति देखो, ईज ऑफ डूइंग देखो, इकोसिस्टम देखो, एनवायरमेंट एनवायरमेंटल इश्यूज देखो, उसमें कितना बदल हुआ है, उसका आकलन होना चाहिए। और वो मैपिंग होना चाहिए कि आप लास्ट एट इयर्स इतना हमारा इश्यू था इंडस्ट्रीज के लिए, वो रिजोल्व हुआ है। अगले आठ पांच साल के लिए तीन साल का क्या इश्यू है, पांच साल का क्या इश्यू है, दस साल का क्या इश्यू है। भाई हमें हमारी गवर्नमेंट केवल सरकार बनाने के लिए ही पॉलिटिक्स में नहीं है। हम कभी टोटल टोकन में सोचते ही नहीं है, हम हमेशा टोटल में सोचते हैं। हमारा प्लान सिस्टमेटिक होना चाहिए। जब देश आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा था तो मोदी जी ने तय किया कि भाई हम अमृत महोत्सव मना रहे हैं, लेकिन जब हम शताब्दी वर्ष मनाए, देश का आजादी का 100 वर्ष पूर्ण हुआ हो, उस वक्त देश कहाँ है, कहाँ होना चाहिए, उसके लिए सरकार को प्लान बनाना चाहिए। सरकार ने प्लान बनाया और बना रही है ताकि एक विजन क्लियर हो, यही दिशा में जाना है। रास्ता बीच में से चेंज होता रहेगा, लक्ष्य एक ही होगा, क्योंकि समय के साथ नया इनोवेशन होगा, नया रिसर्च होगा, तो रिसर्च के आधार पर नई डिमांड होगी। आज क्रैकर है तो 25 साल का क्रैकर चाहिए, लेकिन ये ही क्रैकर हो ऐसा नहीं हो, अलग टेक्नोलॉजी होगी। पहले किसान खेत में बेहल हल चला के फार्मिंग कर रहे थे, समय बदल गया, ड्रोन से अपनी फसल को स्प्रे कर रहा है। समय के साथ बदलते बदलने के लिए हमें देश में रिसर्च का मॉडल, सब कोई आके ये प्लेटफॉर्म पर, not only for that that but here also we are, हम हमें लोग हमेशा रिसर्च रिसर्च बात करते हैं। रिसर्च की कई पॉलिसी भी सरकार निकाल रही है, कौन सा मॉडल रिसर्च का हो ताकि हम एक गति से सरकार केवल करे और सरकार कैसे डिसाइड करे उसका मॉडल मुझे बदलना है। रिसर्च आपको करना है, आपको रिसर्च करने के लिए क्या सहयोग चाहिए, कौन सी लैब चाहिए, number of industries association state wise, sector wise अपना अपना प्लान बना सकते हैं क्या कि भाई हम एमएसएमई Chemicals इंडस्ट्रीज एसोसिएशन है, एमएसएमई को इस टाइप की डिमांड है रिसर्च की, उसमें आपका एकेडमिया ये है, उसके साथ हमें लिंक होना है। मैं दुनिया का रिसर्च पेपर दुनिया के साथ आके हमारे कपूर दुनिया की यूनिवर्सिटी के साथ बैठ के डिस्कस करके पेपर निकालते हैं और यहाँ रखते हैं, तो बहुत देखा। मैं इंडियन की आईआईटी इंडियन इंस्टीट्यूट के साथ रिसर्च करके उसके साथ कोलैबोरेशन करके हम कब निकालेंगे हमारा रिसर्च पेपर भाई? यहाँ क्या कमी है? मैं जब कोविड मैनेजमेंट कर रहा था तो मेरे सामने एक प्रेजेंटेशन आया, हर दिन सुबह मैं 9:30 को मैं मीटिंग करता था कि भाई दुनिया में क्या चल रहा है, पांच देश के नामांकित साइंटिस्ट लोगों के साथ मैं बैठता था, तो मेरे सामने एक प्रेजेंटेशन आया कि साहब वैक्सीन के इफेक्ट वही है, न्यूयॉर्क में 200 लोगों पर ये स्टडी हुआ और उन्होंने कहा कि कोविशील्ड की इफेक्ट इतनी है, ये वैक्सीन से इतने लोग बच सकते हैं। तो मैंने कहा कि हमारे पास कोविन है और उस वक्त 80 लाख 80 करोड़ लोग वैक्सीनेटेड थे इंडिया में, तो 80 करोड़ वैक्सीनेटेड है, उसका डेटा दुनिया के पास ऐसा डेटा रखने की सिस्टम भी नहीं थी जिसका डेटा यहाँ हो, आपकी एम्स का डेटा हो, एक दिल्ली का डेटा हो, और हम 200 दुनिया के कोई कंट्री ने 200 लोगों पर एक्सपेरिमेंट किया और वो डेटा लेके हम कब तक बताते रहेंगे? मैंने कहा ये प्लेटफॉर्म, ये डेटा का उपयोग करके हम, हम हमारा रिसर्च पेपर नहीं रख सकते, तो दूसरे दिन लेके आई, आज दुनिया उसको पढ़ रही है। ये ताकत हमारी है, डेटा ये पावर है, शक्ति है दोस्तों। मेटा डेटा आज के दिन की रिक्वायरमेंट है। डेटा, मेटा डेटा के सिस्टम के आधार पर हमें हमारा इनोवेशन को बल दे सकते हैं क्या? मैं एक वक्त बार गुजरात की इंडस्ट्रीज मुझे मिलने आई, मैंने कहा कि आप एक Chemicals इंडस्ट्रीज के, वो मेरे जैसा आप लोगों ने कहा ऐसा वो लोग कई डिमांड रख रहे थे, तो मेरा होम स्टेट है, सब मेरे एंटरप्रेन्योर्स इंडस्ट्रीज के लोग मेरे मित्र लोग हैं। मैंने कहा आप क्यों किसकी राह देख रहे हो, आपको क्या चाहिए मदद? मैंने कहा आप स्वयं एक Chemicals पार्क नहीं बना सकते, लैंड ले लो, एक साथ सारा एनवायरमेंट क्लियरेंस ले लो, डीप सी डिस्चार्ज की फैसिलिटी क्रिएट कर लो, आप चाहो तो मैं उसमें सरकार की ओर से इक्विटी ले लूँगा, स्टेट गवर्नमेंट को भी कहूँगा, सेंट्रल गवर्नमेंट इक्विटी ले लेगी, और जब आपका एकदम फंक्शनल हो जाए बाद में हम हमारी इक्विटी बेच के वापस निकल जाएँगे। आपको हमारा गवर्नमेंट का सपोर्ट चाहिए तो हम इक्विटी ले लेंगे आपकी एसपीवी में। अभी वो थोड़े दिन पहले मुझे मिले थे, आप भी उसमें से कई लोग जानते होंगे, उन्होंने कहा आपकी इक्विटी नहीं चाहिए, हमने बना लिया है। दोस्तों ऐसा एफर्ट करने से हम हमारी इंडस्ट्रीज को आगे बढ़ा सकते हैं। हम आपके ओर देखें, आप हमारी ओर देखें, तो हम हमारा गोल अचीव नहीं कर पाएँगे। लेकिन वो छह हजार करोड़, छह लाख करोड़ का investment on, on pipeline, eighteen lakhs, eighteen lakhs crore का इन्वेस्टमेंट फ्यूचरिस्टिक और हमारी रिक्वायरमेंट, ये सब होते रहेंगे। हमें करते होना है, आगे बढ़ते रहना है, और उसके लिए सरकार की जो भी हम ओपन है भाई, आपकी जो भी डिमांड हो इंडस्ट्रीज को आगे बढ़ाने के लिए। इंडस्ट्रीज हम जानते हैं भाई, इंडस्ट्रीज प्रॉफिट के लिए ही होती है, लेकिन प्रॉफिट के साथ रोजगार भी देती है और देश की रिक्वायरमेंट को भी पूरी करती है, ये हमें पता है। इसलिए इंडस्ट्रीज के साथ सहयोग करके आगे बढ़ना, इंडस्ट्रीज फ्रेंडली डिसीजन करना, इंडस्ट्रीज फ्रेंडली अप्रोच रखना, ये जरूरी होता है और ये करना है, उसको और स्ट्रॉन्ग करना है। स्ट्रॉन्ग करने के लिए आप, मैंने जो सुझाव दिया है इस प्रकार का ग्रुप वाइज डिस्कशन करते रहो। कई बार ऐसा हो तो लंबा सब लोगों ने डिटेल किया हो और मुझे मिनिस्ट्री बताएगी तो मैं एक दिन फुल डे आपके साथ बैठूँगा। चलो भाई, आपने इतना तैयार किया है, इतना इतना प्रेजेंटेशन है, डिटेल बैठ के इश्यू, सजेशन, सॉल्यूशन, उसका सॉल्यूशन ये है। आ तीन सेक्टर में ही हमारा काम फोकस हो, तो मैं मानता हूं कि इंडस्ट्री सचमुच में आज जो गैप दिखाई दे रहा है, ये गैप को भी पूरा कर देंगे। आप सबको मेरे ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।
Thank you, Honorable Minister, for highlighting the important points. Uh, now I request the Joint Secretary to give the vote of thanks.
I, on behalf of uh, our team, uh, Department of Chemical and Petrochemical DCPC, thank our beloved uh, Honorable Minister, sir, uh, Honorable Minister of State, sir, uh, for sparing.